अगर आपने हमारे यूटूब प्रेशनों को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेट के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें साथ में इस बेल आइकन को जूरूर किलिक कर दें जिसके आप हमारे हर नए वीडियो के वोटिस्टेशन मिलती रहें वीडियो पसंद आए तो प्लीज एक लाइक जरूर करें नहीं तो डिस लाइक करें जिसके हम आपके लिए और अच्छी वीडियो ला सकते हैं जो दोस्तों जैसा कि आज देख़िते हैं आज मेरे पास केवन सेलफोन है शेमसंग का जे ट चिस या जो यह है यहां है दसा कुछ निकल भी ढ़ल है तो इसमें आज उसको रिक्लेह करनए कर दो कि अज़िए हैं कि अज़िए इसको रिप्लेस करते हैं इसको साइड दाइब करते हैं तो सबसे पहले हमें इस पर पेस्ट लगा लेना है कि अच्छे से पेस्ट लगा लें इसला कि देख रहे हैं पेस्ट लग चुका है इसला कि अच्छे से पेस्ट लगा लिए पेस्ट लगा लिए पेस्ट कि मेरा घर्म हो गया है और इसमें अतना अतना हिसाब से ले जितना ज़ूरत हो ने बिल्कुल आराम से इस्पाऊ और अच्छे झाल झाल मेरा लिमीग हो गया है देख सकते हैं आप क्या करना है सबसे पहले इस पर इसके पाइंट को अराम से स्वर्लिंग वह कर लेजिए कि जैसा कि इसको मैंने सफा कर दिया हूं रंगाओं का लगा दिया हूं सब्सक्राइं पर ध्यान देने वाली इसके बाद एक अराम से सुझ बिल्कुल अराम से सोड़ कर लाएं था पर दिया हूं कि देख सकते हैं यह मैंने कनेक्टर इसमें लग गया है तो इसको सबसे पहले ब्रस से साप कर लेते हैं कनेक्टर को अच्छे से कि अच्छे साफ हो गया है कि इसमें फोल्डर लगा के अलग से चेक करा देते हैं कि यह काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है हूं इसको पहले आराम से इसको बैठा लेते हैं अच्छे से साफ तो लगाइं हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ झाल हुआ है हुआ है पूर्मी नहीं परनाजबी